Versatile Ashutosh. तो आज आपको बताने जा रहा हूँ कि किस तरह से हम मंथली एक्सपायरी में किस तरह से हम ऑप्शन सेल की strategy का इस्तेमाल कर सकते हैं। चूँकि आप जानते हैं अभी अभी हमारा Bank Nifty में वीकली एक्सपायरी बंद हो चुकी है, तो हमको जो है Bank Nifty में मंथली में फोकस करना होगा और Nifty में भी हम किस तरह से मंथली एक्सपायरी, वैसे वहाँ पे वीकली है लेकिन फिर भी हम मंथली एक्सपायरी में किस तरह से हम जो है ऑप्शन सेल कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर चूँकि वीकली में हमें प्रीमियम कम मिलती है Nifty में, तो हम यहाँ पे मंथली इसलिए इस्तेमाल करें, प्रीमियम ज़्यादा मिलेगी हमको। ठीक है, और किस तरह से हम यहाँ पर ऑप्शन सेलिंग की strategy करेंगे, साथ में adjustment, adjustment कैसे करना है, तो अभी आप देखिए मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से। ये मेरा कस्टमाइज इंडिकेटर tool मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से हम उसमें adjustment करके आ, एक ऑप्शन सेल की strategy को किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, आइए हम देखते हैं। तो लेकिन फिलहाल के लिए मैं आपको लॉजिक बता रहा हूँ। इस लॉजिक में हम कर क्या रहे हैं कि सबसे पहले तो हमको बड़ी प्रीमियम लेना है, बिल्कुल छोटी प्रीमियम लेंगे तो उतना डिके नहीं मिल पाएगा, इसलिए मंथली में हम बड़ी प्रीमियम ले रहे हैं। तो जैसे मान लीजिए हमने सौ सौ की प्रीमियम ले ली Nifty की। अब यहाँ पर हमको Nifty या Bank Nifty की जिसकी भी अब मैं आपको लाइव डेमोन्स्ट्रेशन अभी दिखाऊंगा, तो यहाँ पे क्या हम लॉस बुक नहीं करेंगे, हम सिर्फ प्रॉफिट बुक करेंगे। जैसे मान लीजिए कि मैंने यहाँ पे हंड्रेड हंड्रेड से स्टार्ट किया, ये वन ट्वेंटी हो गई, ये एट्टी हो गया, तो हमने यहाँ पे टारगेट बुक कर लिया। मान लीजिए उसके बाद में फिर से हमने यहाँ वन ट्वेंटी की एक नई प्रीमियम इंट्रोड्यूस कर दी, उसके बाद दोनों वन ट्वेंटी वन ट्वेंटी हो गई, फिर वन फोर्टी पे चला गया, मान लीजिए फिर हंड्रेड पे आ गया है, सपोज करिए हंड्रेड या वन ट्वेंटी पे जहाँ पर भी आ गया है, हमने फिर से टारगेट बुक कर लिया। ठीक है, मान लीजिए टारगेट बुक कर लिया, फिर से यहाँ पे वन फोर्टी और वन फोर्टी के पास वापस से वन फोर्टी के अपोजिट प्रीमियम के बराबर वाली प्रीमियम वापस से इंसर्ट कर दी। ये इसलिए हम ऐसा कर रहे हैं, टारगेट बुक कर रहे हैं कि जो जो प्रीमियम बढ़ के ऊपर गई है, ये there is a possibility, यहाँ पॉसिबिलिटी कि वापस से जब वॉलेटिलिटी शांत होगी तो ये वापस से मतलब मार्केट में थोड़ा सा मूवमेंट शांत होगा तो वापस से प्रीमियम ये डिके हो सकता है इसमें। ठीक है, अगर मान लीजिए पहले अगर हम इसमें लॉस बुक कर लिया तो लॉस तो परमानेंट बुक हो गया आपका, उसको वापस लाने की प्रोबेबिलिटी बहुत कम हो जाती है, इसलिए हम यहाँ पे सिर्फ प्रॉफिट बुक कर रहे हैं। ये लॉजिक आज फोर्टीन नवंबर है, जो कि आज Nifty की एक्सपायरी है, फिर भी हम एक्सपायरी होने के बावजूद भी हम वीकली एक्सपायरी है, फिर भी हम यहाँ मंथली एक्सपायरी को इस्तेमाल किया है। और Bank Nifty में भी हमने जो है यहाँ पर मंथली एक्सपायरी को इस्तेमाल किया है और प्रीमियम यहाँ पे टू फिफ्टी टू थर्टी के थ्री हंड्रेड की रेंज में लिए और Nifty के अंदर हमने वन फिफ्टी से टू हंड्रेड की रेंज में हमने यहाँ पर प्रीमियम लिए। ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी हमारा Nifty में एक आ, हमारा जो है हम देखिए tool को हमने नाइन सिक्सटीन पर नाइन सेवनटीन पर स्टार्ट कर दिया था। स्टार्ट करने के बाद में नाइन फोर्टी टू पर हमारा एक Nifty में एक adjustment हो भी गया। होने के बाद में हमको यहाँ पे थ्री थाउजेंड का प्रॉफिट भी अभी दिखा रहा है। ठीक है, जब भी अभी ज़्यादा टाइम हुआ नहीं, थ्री थाउजेंड का प्रॉफिट दिखा रहा है। और अगर हम Bank Nifty की बात करें तो चार सौ पाँच सौ का लॉस हमें दो सौ चार सौ रुपये का अभी लॉस चल रहा है हमारा Bank Nifty के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टॉप लॉस मैंने ट्रिपल नाइन परसेंट मतलब एक हज़ार परसेंट का स्टॉप लॉस डाल दिया है और टारगेट मैंने ट्वेंटी परसेंट डाला है। तो मैं सिर्फ यहाँ टारगेट बुक करूँगा, एस एल को बुक नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। आप देखिए यहाँ पे किस तरह से adjustment होता है। अभी दस बज के तीन मिनट का टाइम, अभी दस बज के फोर्टीन मिनट का टाइम हो रहा है। दस बज के फोर्टीन मिनट पर आप देख सकते हैं हमको यहाँ पर लगभग तीन हज़ार के आसपास का Nifty में प्रॉफिट है और Bank Nifty में भी यहाँ पे adjustment हो चुका है। स्टिल Bank Nifty में यहाँ पे हमको लॉस चल रहा है। Nifty के अंदर हमारे दो adjustment हो गए हैं, देख सकते हैं आप दो adjustment हो चुके हैं। फोर थाउजेंड के आसपास का प्रॉफिट दिख रहा है हमको, लेकिन Bank Nifty में अभी भी हमारा जो है एक adjustment हुआ है, बट स्टिल यहाँ पर जो है हमको लगभग सौ दो सौ रुपये का लॉस ही चल रहा है, ठीक है। दस बज के पंद्रह मिनट के आसपास चार हज़ार का प्रॉफिट Nifty में और यहाँ पर सौ दो सौ रुपये का लॉस के आसपास Bank Nifty के अंदर हम चल रहे हैं, ठीक है। तो आप देखते हैं किस तरह से ये strategy वर्क करती है। इसको मैंने तीन बज के ग्यारह मिनट तक रन किया, सवा तीन के आसपास तक रन किया है। पूरा वीडियो देखिए, आपको क्लैरिटी होगी किस तरह से कितने ज़्यादा adjustment भी नहीं होंगे, मैक्सिमम यहाँ पे तीन से चार से ज़्यादा आपको adjustment भी नहीं दिखेंगे, ठीक है। तो अभी देखिए यहाँ पर टाइम आ चुका है लगभग एक बज के अट्ठाईस, एक बज के अट्ठाईस मिनट पर देखिए लगभग छः हज़ार का प्रॉफिट आप Nifty के अंदर देख रहे हैं, ठीक है। और Bank Nifty के अंदर जो हमारा लॉस चल रहा था वो लगभग हज़ार बारह सौ रुपये का हमको प्रॉफिट हो चुका है। लगभग एक बज के अट्ठाईस मिनट का टाइम हो रहा है और लगभग हमको जो यहाँ पे हज़ार बारह सौ का प्रॉफिट Bank Nifty के अंदर और Nifty के अंदर हम देखें तो लगभग छः हज़ार, पाँच से छः हज़ार के आसपास का प्रॉफिट हमको Nifty के अंदर दिख रहा है। ट्वेंटी परसेंट का टारगेट हम बुक करते चले जा रहे हैं, एस एल हम बुक नहीं कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर आप देखिए हमने जब इसको एग्जिट कर दिया था तीन बज के ग्यारह मिनट के आसपास, आप देखेंगे मैं आपको दिखाता हूँ, ये हमने इसको एग्जिट किया था, ये देखिए नीचे देखिए तीन बज के ग्यारह मिनट पे हमने एग्जिट कर दिया था इसको, और उस समय आप देख सकते हैं यहाँ पर हमको लगभग सिक्स थाउजेंड, सिक्स थाउजेंड का प्रॉफिट दोनों में दिख रहा है। जबकि आपने देखा, हमने देखा था कि Nifty में तो एक अच्छा परफॉर्म कर रहा था, लेकिन Bank Nifty काफ़ी लंबे समय तक हमको जो है ना प्रॉफिट ना लॉस दे रहा था। बट हमने यहाँ पर कंटिन्यूसली उसके अंदर बने रहे, बने रहने से हमको प्रॉफिट क्या हुआ, जब उसमें थोड़ा सा मूवमेंट शांत हुआ और शांत होने के बाद उसने भी लगभग छः हज़ार का प्रॉफिट हमको दिया। तो यहाँ पर जो है सिंपल लॉजिक है, आप इस लॉजिक को आ, खुद से ट्राई कर सकते हैं, पेपर मोड में इसको ट्राई कर सकते हैं किस तरह से लॉजिक है, आप खुद समझ सकते हैं। यहाँ पे कुछ भी मैजिक नहीं हो रहा है, सिंपल मैंने एक्सप्लेन किया आपको, मंथली एक्सपायरी लिए वो सिंपल सा लॉजिक है। हम यहाँ पर अपनी मर्जी से किसी तरह के भी adjustment इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे adjustment किया, परसेंटेज बेस अगर हमको adjustment करना वो हम कर सकते हैं। वेट एंड ट्रेड मतलब कि हम यहाँ पर जो, अगर फिक्स अमाउंट का हम लॉस डाल देंगे, वो लॉस जब होगा तभी हमारा रियल ट्रेड स्टार्ट हो, तो वैसा भी हम यहाँ पे काफ़ी कुछ यहाँ पे हम कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि एक सिंपल सा लॉजिक है आ, जो कि मैंने tool के साथ में automate किया, बट आप इसको मैनुअली भी करना चाहें तो मैनुअली भी यहाँ पे आप कर सकते हैं, ठीक है। तो काफ़ी सिंपल सा लॉजिक है। Thank you very much for watching this.